दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूं 5G के सीन के बारे में, इंडिया के बारे में। कौन सा 5G कौन सी सिटी में फास्ट चल रहा है, कौन सा 5G बढ़िया है, कौन सी सिटी में आ चुका है, अगर 4G के फोन बंद हो जाएंगे तो क्या होगा, 5G के आ जाएंगे तो क्या होगा, सारी चीजों के बारे में बात करने वाला हूं। सबसे पहले जितनी भी बड़ी बड़ी फोन बनाने वाली कंपनी, उनके सबके हेड जो थे उनकी मीटिंग हुई थी भारत सरकार के साथ, और उस चीज से एग्री किया था वो लोगों ने कि भाई वो दस हजार से ऊपर वाले जितने भी फोन बनाएंगे वो ज्यादातर कोशिश ये करेंगे कि वो 5G हो, यानी कि दस हजार से ऊपर वाले फोन अब जो नए आएंगे वो 5G ही होंगे, और मार्केट में आपको दस हजार से ऊपर वाले 4G phone बहुत कम देखने को मिलेंगे नए वाले। जो स्टॉक अभी है वो तो भाई बिकना ही है, फिर उसका तो तोड़ के फेंक नहीं सकते ना, उसको ना रिकॉल कर सकते, इतना बड़ा कोई इशू तो है नहीं। तो सोचने वाली बात यह है कि अगर आप 4G phone budget वाला खरीदोगे तो दस हजार के नीचे आएगा, जो कि एंड्रॉइड गो एडिशन के साथ आएगा, जो कि बहुत लाइट वेट वर्जन होता है, जैसे प्रगति ओएस है, तो ये बहुत लाइट वेट एंड्रॉइड वर्जन होते हैं जो कि बजट स्मार्टफोन के लिए बने होते हैं। इनके प्रोसेसर भी इतने अच्छे नहीं होते। हालांकि इसकी मार्केट भी बहुत ज्यादा है, ऐसे तत्व के लोग भी हैं तबके के जो उसको बहुत ज्यादा पसंद करते हैं और ऐसे स्मार्टफोन को इस्तेमाल करते हैं, उसमें कोई बुराई भी नहीं है, कॉलिंग वगैरह के लिए बहुत बढ़िया होते हैं। हाँ, उससे अगर आप हार्डकोर गेमिंग वगैरह एक्सपेक्ट करते हो तो वो एक अच्छी चीज नहीं होने वाली। मार्केट में अब ये प्रॉब्लम है कि जो 5G smartphone आ रहे हैं ना, वो ओवरऑल अच्छे पैकेज के साथ नहीं आ रहे। इससे मेरा कहने का मतलब है कि उनमें 5G तो है, लेकिन उनके प्रोसेसर, उनकी बैटरी, उनकी स्क्रीन, उनकी बॉडी, उनका डिजाइन इतना ओवरऑल अच्छा नहीं है, किसमें कुछ ना कुछ कमी तो देखने को मिल ही रही है। तो ये प्रॉब्लम है भाई, क्योंकि अब पहले जो लोग 4G phone खरीदना चाहते हैं, कई लोग नहीं इस्तेमाल करना चाहते 5G, 4G इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो उनको क्या होगा कि भाई उनको ना चाहते हुए भी एक उस बजट में एक 5G phone खरीदना पड़ेगा, और उसमें प्रॉब्लम ये होगी कि उनको बेटर प्रोसेसर नहीं मिलेगा। तो अब इसमें क्या होगा, ये थोड़ी प्रॉब्लम वाली बात मुझे लगी, लेकिन प्रोसेसर की फील्ड में बहुत जल्दी काम होता रहता है और ऐसे प्रोसेसर वाले फोन आ रहे होंगे, अभी आ गए होंगे शायद, या तो उससे क्या है, ये कमी पूरी तरीके से पूरी हो जाएगी। अब बात करने वाले हैं 5G service कहां मिल रही है। मैं बता दूं, इंडिया को 117 पोजीशन पर रखा है with average speed of 13 Mbps। 5G के दौर में जो एवरेज स्पीड है वो 13 एमबीपीएस रखी है, which is very low I would say. But ये चीजें चेंज हो सकती हैं क्योंकि अभी भी 5G पूरे तरीके से लॉन्च नहीं हुआ है भारत में, और अभी भी वो लोग ट्वीक कर रहे हैं और कैलिब्रेट कर रहे हैं अपनी 5G services को। इसको कहते हुए मैं आपको बताता हूं जितनी सिटीज में निकला है उनकी एवरेज स्पीड क्या है जियो की और एयरटेल की। पहले ही बता दूं कि जियो ज्यादा बेटर परफॉर्म कर रहा है। एयरटेल की बात करें तो दिल्ली में जो इसकी मीडियम स्पीड है टू हंड्रेड एमबीपीएस की देखने को मिली है, और जियो की देखने को मिली है छह सौ एमबीपीएस। सो that means दो सौ एंड छह सौ दिल्ली में आप अंदाजा लगा सकते हैं जियो अभी टॉप पर चल रहा है। कोलकाता की बात करें तो यहां पर एयरटेल की जो एवरेज स्पीड है वो देखने को मिल रही है कितनी, कितनी मिल रही है? <laughs> तैंतीस एमबीपीएस देखने को मिल रही है, तैंतीस एमबीपीएस, थर्टी थ्री, जो कि बहुत कम है। मीडियन स्पीड है ये, इस बार मीन मीडियन मोड आपको पता होगा एवरेज वगैरह कैसे होता है उसी हिसाब से। और जियो में 482 देखने को मिल रही है, जो कि बहुत हाई है कोलकाता के तैंतीस के हिसाब से कंपेयर करें तो। मुंबई में एयरटेल की 271 एमबीपीएस देखने को मिल रही है औसतन, और जियो की 515 देखने को मिल रही है। यहाँ भी जियो बहुत आगे है। वाराणसी ही एक ऐसी सिटी है जहां पर इन दोनों का ही लगभग टाई हो रहा है, क्योंकि एयरटेल का 516 स्पीड है वहां पर और जियो का 485 यहाँ पर थोड़ा जियो कमज़ोर पड़ जा रहा है, लेकिन फिर भी लगभग बराबर ही है। तो कहने का मतलब ये है कि एयरटेल की जो लोगों को स्पीड है वो इतनी अच्छी नहीं मिल रही, लेकिन ये ऐसा नहीं है कि भाई ये हमेशा ऐसी मिलेगी, तेज भी हो सकती है, अभी ठीक से आया नहीं है। मैं बता दूं दोनों ही अलग अलग फ्रिक्वेंसी पे काम कर रहे हैं, उनके पास 700 वाला है, उनके पास शायद 600 800 वाला कुछ है, अलग अलग है उनकी है। और स्टैंड अलोन नॉन स्टैंड अलोन तो मैं आपको बता चुका हूं, जो एयरटेल है वो नॉन स्टैंड अलोन है। सो ये चीज मैंने बताई आपको 5G के बारे में। जल्दबाजी ना करें 5g phone खरीदने में, क्योंकि अब भारत में जो भी नेक्स्ट फोन अच्छे आने वाले हैं वो 5G ही आने वाले हैं, और एक बेटर प्रोसेसर के साथ ही 5g phone को लेना। अगर आप 5G मैटर नहीं करता आपके लिए, आप 4G पे स्टिक रहने वाले हो, क्योंकि 4G अभी भी चलने वाला है बहुत वक्त तक, तो आप एक डिसेंट फोन ले सकते हो, ट्राइड एंड टेस्टेड अच्छे प्रोसेसर के साथ, गेमिंग वगैरह बढ़िया करना चाहते हो तो। क्योंकि अगर आपके फोन में 5G नहीं भी है ना, तो भी जियो आपको अलाउ करेगा कि आप 5G इस्तेमाल कर पाओ। बोले sagar भाई ये कैसे? देखो 5G के नेटवर्क ही तो नहीं आएंगे, ज्यादातर जितने भी अभी 4G फोन आ रहे हैं ना, वो सब डुअल बैंड वाईफाई को सपोर्ट करते हैं। सो दैट मीन्स वो 2.5, 2.4 वाली जो गीगाहर्ट्ज वाली जो आ, आपके वाईफाई है वो तो सपोर्ट करती है, वो 5 वाली भी सपोर्ट करते हैं, जो कि डुअल बैंड, जैसे अगर आपके यहाँ ब्रॉडबैंड लगा हुआ है, जियो फाइबर लगा हुआ है, तो उसमें आपको मिलता है हाई स्पीड वाला वो ब्रॉडबैंड वाईफाई, तो वो आपके सारे मोबाइल फोनों में जितने भी डिवाइस हैं आजकल फोन सब में सपोर्ट करता है। तो वाईफाई के थ्रू आप 5G इस्तेमाल कर पाओगे। अभी भी आपके पास जो 4G phone है ना, उसमें भी डुअल बैंड वाला वाईफाई सपोर्ट करता ही होगा, अगर आपने 2-3 साल पहले लिया है वो फोन तो। और एयर फाइबर भी आने वाला है, आपको पता है जियो का, जिसे घर में लगा सकते हो आप, और वो डुअल बैंड होगा और आपके घर में 5G थ्रो करेगा। वाईफाई से कनेक्ट करो और 5G इस्तेमाल करो अपने 4G फोन में ही। सो कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। हाँ, अगर आप बहुत ज्यादा बाहर घूमते हो और 5G बाहर घूमते घूमते इस्तेमाल करना चाहते हो तो एक रीजन हो सकता है आपको एक 5G फोन खरीदना है। उसके अलावा अगर घर में ही रहते हो तो आप एक डिसेंट प्रोसेसर वाला बढ़िया बजट का स्मार्टफोन खरीद सकते हो जो कि 4G है। अब ये टोटली आपके ऊपर पड़ता है। अगर आप चाहते हो कन्विंस होना तो मैंने एक वीडियो बनाई है अभी पहले कि क्यों आपको 4G पे रहना चाहिए तीन वजह, और क्यों आपको 5G पे आना चाहिए तीन वजह, उन्हें आप देख के डिसाइड कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.